हाय गाइस, कैसे हैं आप सभी? होप सब अच्छे से होंगे। सबका welcome है गाइस मेरे चैनल पे StepForVisa पे। आपके लिए गाइस इंपॉर्टेंट अपडेट लेके आए हैं रिगार्डिंग Croatia. इसमें हम बात करेंगे आज रिगार्डिंग जिनका भी सबमिट हुआ हुआ है फाइल वीएफएस में और Visa Stamping की वेट कर रहे हैं, तो उसका टाइमिंग क्या चल रहा है, क्यों डिले है, कितना लग रहा है एग्जैक्ट, तो उसके बारे में गाइस ये डिस्कशन होगी इसमें। तो जो मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं, काइंडली चैनल को गाइस सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएँ और वीडियो को लाइक शेयर करें ताकि सबके पास ये अपडेट पहुँचे। और कई पर्सन्स जो हैं वीडियो देख रहे हैं और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, तो चैनल अगर आप सब्सक्राइब करेंगे गाइस, जैसे मेरे चैनल पे वीडियो डलेगा आपको नोटिफिकेशन आ जाया करेगा, तो आपको आसानी होगी मेरा वीडियो देखने में। तो सबका welcome है। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं गाइस। अभी जो प्रोसेस चल रहा है गाइस Visa Stamping का Croatia हाई कमीशन, जिसको हम एम्बेसी बोलते हैं New Delhi में, तो अभी जो प्रोसेस चल रहा है गाइस 90 प्लस डेज का चल रहा है। पहले सुनने में आया था कि जल्दी हो रहा है, बट फिर से वही हो गया है, 90 प्लस डेज आप मान के चलिए जिनका भी सबमिशन किसी भी मंथ में हुआ है। ऑलमोस्ट जो है अगस्त जो है ऑलमोस्ट फिनिश हो चुका है, सितंबर पे गाइस काम चल रहा है। और जो लेटेस्ट अपडेट्स ये हैं गाइस, फाइल्स जो हैं असेस, जैसा कि मैंने बताया वन मंथ जब हो जाता है आपकी सबमिशन को, तो फाइल असेस होनी शुरू हो जाती है। तो अभी जो फाइल्स ओपन हो गई हैं सितंबर की ऑलमोस्ट ओपन हो चुकी हुई हैं सभी, और अक्टूबर का भी ओपन हो चुकी हुई हैं फाइल्स। ओके, अक्टूबर पे भी काम शुरू हो गया हुआ है, अक्टूबर की फाइल्स भी ओपन हो चुकी हैं। अभी जो Visa Stamping जो मेरे नॉलेज में आया है सिक्स ऑफ सितंबर का, जिनका सबमिशन था सिक्स सितंबर में वीएफएस में सबमिशन था, उसका थर्ड ऑफ दिसंबर को Visa stamp होके आ चुका है, जो कि अंडर 90 डेज बनता है इसमें। ओके, और कुछ ऐसे हैं जिनका सिक्स सितंबर को ही सबमिट हुआ है वीएफएस में और वो अभी भी वेट कर रहे हैं छः सितंबर वाले, और कईयों का छः सितंबर वालों को आ गया है और कई वेट कर रहे हैं। और इसके ऊपर भी कुछ ऐसे हैं जैसे सात आठ नौ दस, ओके, ये सब कई आ चुके हैं, कई वेट कर रहे हैं।
तो किसी किसी का ऐसे होता है केस टू केस। अब जैसे छः वाले का आ गया हुआ है, ओके, और किसी का छः वाले का अभी तक वेटिंग में है, तो अभी भी इंतज़ार कर रहे हैं और 90 प्लस डेज़ हो गए हुए हैं। जैसे आज 14 है तो सभी वेट कर रहे हैं, कोई 10 वाला है, कोई 11 वाला है, तो 90 दिन से ऊपर ही जा रहा है। और इसमें ये कुछ नहीं है कि वर्किंग डेज़ काउंट होंगे, ऐसा कुछ नहीं है। इसमें गाइस आपके कैलेंडर डेज़ यानी सैटरडे संडे भी इंक्लूड होता है, वो भी काउंट होते हैं। तो जब 90 डेज़ आपकी एप्लीकेशन को हो जाए तो मान के चलिए किसी भी टाइम आपका जो है Visa stamp होके एम्बेसी से आ जाएगा। स्टेटस ट्रैक करते रहें, कोरियर का स्टेटस जैसे आएगा मीन्स आपका डिस्पैच हो गया हुआ है। और जो Visa stamping होता है गाइस, कई बार चार पाँच दिन पहले ही एम्बेसी से स्टैम्प हो जाता है। आप जब Visa मिलता है तो चार पाँच दिन पहले ही स्टैम्प हो जाता है। और वीएफएस क्या करता है, कई बार टाइम लगा देता है अपडेट करने में, स्टेटस अपडेट करने में, कोरियर करने में टाइम लगा देता है। और जब Visa मिलता है आप देखेंगे वो पाँच दिन पहले ही स्टैम्प हो चुका होता है। कुछ टाइम एम्बेसी से लग जाता है, कोरियर से और कुछ वीएफएस से, तो इस पर भी टाइम लग जाता है। <clears throat> जब भी 90 डेज़ हो जाती हैं तो उसके बाद आपका कभी भी जो है मान के चलिए Visa stamp होके आ जाएगा। तो अभी हाल ही के टाइम में जो टाइमिंग लग रहा है 90 प्लस डेज़ मान के चलिए, और 90 डेज़ कम से कम वेट करिए जिन्होंने भी सबमिट किया हुआ है। मुझे बहुत से मैसेज आ रहे हैं कि मेरा 93 डेज़ हो गया, 98 डेज़ हो गया, कमेंट्स भी आए हैं मुझे, इंस्टा भी मैसेज भी आए हैं, तो इतना टाइम हो गया। तो आप पेशेंस रखें, आपके जो है 90 डेज़ अगर हो चुके हुए हैं तो कभी भी आपका जो है Visa stamp होके एम्बेसी से आ जाएगा। वीएफएस को साइट को ट्रैक करते रहें पाँच बजे के बाद स्पेशली, कई बार छः बजे भी सात बजे भी अपडेट हो सकते हैं। तो आप अभी जिनका 90 प्लस डेज़ खास करके हो गया वो रोज़ अपना जो है स्टेटस चेक करते रहें और अपना good news StepForVisa के साथ भी शेयर करें। तो मुझे था इस पर मैं वीडियो बनाऊं कि कितना टाइम लग रहा है। मोरमोस्ट गाइस मान के चलिए 90 प्लस डेज़ ही सबका नाउ डेज़ लग रहा है। लकीली किसी का अंडर 90 डेज़ में भी आ जाएगा। ओके, तो इतने रखें। तो ये प्रोसेसिंग टाइम चल रहा है। तो अभी जो है सितंबर का जो है काम चल रहा है Visa stamping का ऑलमोस्ट। ओके, और जो फाइल्स हैं सभी सितंबर की ओपन हो चुकी हैं, अक्टूबर की भी ऑलमोस्ट जो है फाइल्स ओपन करके देखी जा चुकी हैं। ओके, <clears throat> अगर आप बोलें तो 20 सितंबर तक की, सॉरी 20 अक्टूबर तक की फ़ाइल्स जो हैं ओपन हो चुकी हुई हैं। होप सो इसके ऊपर की जो होल मंथ है, जैसे मान के चलें तीस इकतीस अक्टूबर तक की सबकी फ़ाइल्स जो हैं एक्सेस हो गई हैं। Because एक मंथ जब हो जाए ना, एक मंथ जब हो जाए।
तो ऑलमोस्ट फाइल्स ओपन हो जाती हैं कि कोई किसी का अगर डॉक्यूमेंट या किसी का इंश्योरेंस जैसे कोई दोबारा से करने वाला है या कुछ डॉक्यूमेंट्स की डिमांड होती है तो वीएफएस की तरफ से उसकी डिमांड की जाती है, तो फाइल चेक की जाती है, एक्सेस की जाती है। ओके, <clears throat> तो ये अपडेट्स मैंने शेयर करनी थी आप लोगों के साथ। Visa stamping 90 प्लस डेज़ मान के चलिए और 90 डेज़ कम से कम वेट करें, उसके बाद ही आप आ, मुझे मैसेज करें कि हाँ ये कैसे है। अभी कोई मुझे मैसेज करता है अभी 10 दिन ही हुए हैं, 20 दिन ही हुए हैं कि हाँ कितना टाइम लगेगा। गाइस सबके लिए ये आंसर है 90 डेज़ तक वेट करें। ओके, 90 डेज़ हो गए हैं तो रोज़ चेक करते रहें बस। अभी एम्बेसी ही टाइम ले रही है बिकॉज वर्कलोड बहुत ज़्यादा है। और दूसरा क्वेश्चन ये है गाइस, सबका होता है कि शायद एम्बेसी में छुट्टियां होने वाली हैं, न्यू ईयर की एम्बेसी बंद रहेगी, ऐसा कुछ नहीं है, इतनी छुट्टियां नहीं पड़ती। मेनली 25 की क्रिसमस की हॉलीडे है और जो होता है लाइक सैटरडे संडे, बस ये छुट्टियां होती हैं, या न्यू ईयर की छुट्टी होगी, बस इतनी छुट्टियां नहीं पड़ती। कोई ऐसा वो नहीं है कि पूरा हफ्ता 10 दिन एम्बेसी बंद रहेगी, ऐसा कुछ नहीं है। तो मान के चलिए दिसंबर में ऑलमोस्ट सितंबर वालों को जो है Visa Stamping होगा और कुछ सितंबर वाले जो रह जाएंगे जैसे एंड ऑफ द वीक, तो वो जनवरी में उसका स्टैंपिंग होगा। ओके, उसके बाद जो बाकी मंथ्स अक्टूबर का, नवंबर का, उस अकॉर्डिंगली जैसे जनवरी, फरवरी, मार्च 90 प्लस डेज अपना काउंट कर लीजिए। होप सो गाइस वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अपनी राय ज़रूर दें, StepForVisa को कमेंट करें और मुझे StepForVisa Instagram मेरे हैंडल पे भी मुझे आप फॉलो करें, ज्वाइन करें, अपना सवाल वहाँ भी रख सकते हैं और मुझसे ईमेल भी कर सकते हैं StepForVisa@gmail.com। StepForVisa की कोई सर्विस चाहिए, काउंसलिंग चाहिए, गाइडेंस चाहिए, आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। Thank you so much. Channel को जाते जाते ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद। Thank you so much.